अगर आप डायबिटीज़ या प्री डायबिटीज़ से सफ़र कर रहे हैं तो आज की वीडियो आप ज़रूर देखिएगा। डायबिटीज़ को हम अपनी डाइट से बड़ा जल्दी कंट्रोल कर सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हम डाइट में क्या-क्या ले सकते हैं जिससे जो हमारे ब्लड ग्लूकोज लेवल्स हैं वो नॉर्मल रेंज में रहे। तो इसमें हम फॉलो करते हैं प्लेट मेथड। प्लेट मेथड में क्या होता है कि जैसे आप अपनी डिनर प्लेट या नॉर्मल जैसे आप जिसमें खाना खाते हैं उस प्लेट का जो हाफ पार्ट है वो आपको लेना है नो नॉन स्टार्ची vegetables, यानी कि ऐसी vegetables जैसे कि ब्रसल स्प्राउट्स हुआ, कॉलीफ्लावर हुआ, कैबेज हुआ, कैरेट हुआ, बीन्स हुए। तो ये आपकी ये जो vegetables हैं ये आपकी one half of the plate आपका उससे फिल होनी चाहिए। जो नेक्स्ट वन फोर्थ पार्ट है वो है प्रोटीन्स, लीन प्रोटीन्स, यानी कि जैसे चिकन हुआ, एग हुआ, चीज़ हुआ, कॉटेज चीज़ हुआ, ये इसके अंदर आते हैं। जो next one by fourth part है वो आता है carbohydrates. उसमें भी आप ध्यान रखिए कि Complex carbohydrates आप ज़्यादा से ज़्यादा खाएं। Complex carbohydrates क्या होता है कि ये इसमें बहुत ज़्यादा फाइबर होता है जिससे आपका जो डाइजेशन है वो थोड़ा सा स्लो हो जाता है और आपका जो ग्लूकोज है वो धीरे धीरे आपके ब्लड स्ट्रीम में जाता है, तो आपका जो ग्लूकोज स्पाइक है वो नहीं आता। तो Complex carbohydrates में vegetables आती हैं जैसे पीज हुए या जैसे ये लेग्यूम्स हुए, बीन्स हुए या फिर जो whole grains हुए। तो अगर आप अपनी डाइट का ऐसे ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि जो आपके जो ग्लूकोज लेवल्स हैं वो बहुत जल्दी नॉर्मल रेंज में आ जाएंगे।